सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप के सब बढ़िया होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ latest work from home job Amazon company की तरफ से, और ये वाली जॉब आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। अगर आपने ट्वेल्थ पास की हुई है, ग्रेजुएट है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट भी है, तो भी आप इस जॉब को करने के लिए एलिजिबल है। साथ में यहाँ पर आपके जो है बेनिफिट के बारे में बात करूँ तो आपको laptop plus wifi plus insurance दिया जाएगा कंपनी की तरफ से। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Amazon कोई ऐसी छोटी मोटी कंपनी नहीं है, ये एक बहुत ही बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है और जो भी मल्टीनेशनल कंपनी होती है वो अपने एम्प्लॉयज़ का बहुत ही ख्याल रखती है। तो इसलिए आपको जो है काफ़ी सारे बेनिफिट यहाँ पर देखने को मिलेंगे। साथ में यहाँ पर आपको नाइट allowance भी दिया जाएगा। तो अब इस जॉब के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो आपकी जॉब होने वाली है वो वर्चुअल कस्टमर एसोसिएट की होने वाली है। ये टोटली पैन इंडिया जॉब है, आप कहीं से भी इस जॉब को कर सकते हैं, घर से बैठकर कहीं भी रिलोकेट होने की ज़रूरत नहीं है आपको। अब इस जॉब में करना क्या होगा, आइए उसके बारे में हम आपसे बात करते हैं। तो यहाँ पर जो है आपको जॉब के लिए बस इतना ही करना होगा कि आपको घर से बैठ के जितने भी आपके कस्टमर्स होंगे उनकी जो भी प्रॉब्लम्स होगी आपको उनको बस सॉल्व करना होगा। सॉल्व कैसे करेंगे, जैसे कि आपका मेल के थ्रू होता है, चैटिंग के थ्रू होता है या फिर फ़ोन कॉल्स के थ्रू होगा। ठीक है, यहाँ पर कोई भी आपको टारगेट वगैरह नहीं दिया जाएगा। और ये बस आपको इसमें इतना करना है कि एक छोटा सा टेस्ट देना है। टेस्ट के बारे में आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है, तो सब कुछ मैंने आपको वीडियो में डिटेल में बताया हुआ है, तो आपको बस बिना स्किप करे वीडियो को एंड तक देखना है, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी हंड्रेड परसेंट जेन्युइन वीडियोज़ यहाँ पर लेके आता हूँ। कोई भी आपको मेरे चैनल पर ऐसी वैसी वीडियो नहीं दिखेगी, आप चाहे तो चैनल पर जाके चेकआउट भी कर सकते हैं। तो अभी बिना किसी टाइम वेस्ट करे मैं आपको सीधा अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ। कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है उसके बारे में बताऊंगा, जॉब डिस्क्रिप्शन आपको समझाऊंगा, क्या आपका काम रहने वाला है बिल्कुल डिटेल में। तो बिना किसी देरी के चलते मेरी एक बार आप कंप्यूटर की स्क्रीन पर।
सो गाइस, जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसका लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, तो वहाँ से जाकर आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं Amazon कस्टमर सर्विस इंडिया के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा customer service team opportunity operate कैसे होती है। ठीक है, तो सबसे पहले हम जानेंगे अबाउट अस। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बेनिफिट देख लेते हैं एक बार। तो आपको यहाँ पर meal, health insurance, night shift allowance और साथ में ओवर टाइम allowance भी मिलेगा और साथ में आपको work from home के लिए इंटरनेट भी ये लोग प्रोवाइड कराएंगे। बाकी के आगे भी हम बेनिफिट्स जानेंगे इसके अलग अलग नए नए। ठीक है, तो सिंपली आपको सबसे पहले क्या करना है, search for a job now, find job पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डिफरेंट टाइप की jobs देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पर जो है अगर कोई भी टेक्निकल लाइन में जॉब करना चाहता है तो उसके लिए ऑलरेडी यहाँ पर वर्चुअल टेक्निकल कस्टमर सर्विस के लिए जॉब एप्लीकेशन है, तो यहाँ पर आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। और जो नॉन टेक्निकल है उनके लिए वर्चुअल वर्चुअल कस्टमर सर्विस एसोसिएट की जॉब है। और ये पूरी दोनों की दोनों जॉब जो है आपकी लेटेस्ट हैं और ये बिल्कुल पैन इंडिया jobs हैं, यानी कि आप कहीं से भी इसको अप्लाई करके काम कर सकते हैं घर बैठे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस पर जानेंगे नॉन टेक्निकल पे। तो virtual customer service associate India 2023 के लेटेस्ट जॉब अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए निकली है। यहाँ पर काम क्या करना होगा आपको वो मैं बता देता हूँ। तो आपका जो काम होगा यहाँ पर वर्चुअल कस्टमर, यानी कि आपको घर से बैठ के जो है as a customer service work करना होगा। यहाँ पर आपका काम क्या होगा, तो सिंपल सा काम आपका यही है कि जितने भी आपके कस्टमर्स होंगे उनकी जो भी क्वेरीज होंगी सेल्स से लेकर या फिर कोई भी ऑर्डर होता है, ठीक है, रिलेटेड टू भाई कितने टाइम बाद ये ऑर्डर आएगा, लेट क्यों हो रहा है, तो उनकी जितनी भी प्रॉब्लम्स होगी ना उनको आपको सॉल्व करना है। तो इस वाली जो जितनी भी ये पैराग्राफ लिखा हुआ है वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि आपको जितनी भी उनकी क्वेरीज हैं उनको चैट के थ्रू, मेल के थ्रू और जितने भी फ़ोन कॉल्स हैं उनके थ्रू जो है उनकी स्किल्स, जो भी उनकी प्रॉब्लम्स है उनको सॉल्व करना है। आपके अंदर कुछ ऐसी स्किल्स होनी चाहिए जो इनकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो उसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर के लिए मतलब कि एक टूल दिया जाएगा सॉफ्टवेयर बेस्ड पर, जहाँ पर आपको जो है सारी चीज़ नेविगेट करनी है कस्टमर सर्विस से रिलेटेड, ठीक है। तो ये चीज़ आपका इसमें जो है काम रहने वाला है। अब बात करते हैं आपकी नॉलेज एंड स्किल रिक्वायर्ड की। तो आपकी जो नॉलेज स्किल्स हैं वो क्या-क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पर इन्होंने कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में सबसे पहले बताया हुआ है। तो आपके पास जो है एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल आपको बोलनी और लिखनी दोनों यहाँ पर आनी चाहिए, ठीक है। Ability to communicate correctly and clearly with all customer, तो आपको जो है कस्टमर से बात करनी आनी चाहिए बिल्कुल क्लियरली और करेक्टली, ठीक है। थर्ड है यहाँ पर आपका एक्सीलेंट डॉक्यूमेंटेशन स्किल्स, आपको जितने भी डॉक्यूमेंट होते हैं उनको जो है अच्छे से चेक करने आने चाहिए, ठीक है, क्रॉस वेरिफिकेशन करना आना चाहिए। Good comprehension skills, ability to clearly understand and state the issue customer present. तो आपको जो भी मतलब की प्रॉब्लम बताई जाएगी फॉर कस्टमर से रिलेटेड, ठीक है, तो जिस भी स्टेट से वो बिलोंग करता होगा उसके हिसाब से जो है आपको उसकी जितने भी इशूज़ होंगे उनको अच्छे से सुनना है, समझना है, उसके बाद उसको जो है एडवाइस देनी है, ठीक है। Ability to concentrate, follow customer issue without distraction to resolution, तो बिना किसी परेशानी मतलब उठाए कस्टमर्स को जो है उनका आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। ये सब चीज़ आपकी यहाँ पर रहने वाली है। बाकी यहाँ पर आपकी जो है grammatically correct concise and accurate written response, work successfully in a team environment as independently. तो यहाँ पर आपको जो है पूरे टीम वर्क के साथ यहाँ पर काम करना होगा। आपकी एबिलिटी, स्किल्स वगैरह सब चीज़ बढ़िया होनी चाहिए। यहाँ पर जो भी आपके वर्ड है ग्रामेटिकली करेक्ट होना चाहिए, तो वो सब चीज़ यहाँ पर आपको बताई हुई है। बाकी आप एक बार फिर से आप इसको पढ़ के जो है समझ सकते हैं, ठीक है। कंप्यूटर स्किल्स नॉलेज की बात करते हैं अब। तो यहाँ पर जो है आपको कंप्यूटर में क्या-क्या चीज़ें चलानी आनी चाहिए, तो यहाँ पर आपको बताया हुआ है इन्होंने।
Ability to use a desktop computer system, यहाँ पर आपको जो है डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप जो भी आपको ये चीज़ प्रोवाइड कराने वाले हैं उसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। साथ में कौन सी मतलब विंडो आपको यहाँ पर आपको बताया हुआ है इन्होंने, एक्सपी आपको चलानी आनी चाहिए, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक आना चाहिए आपको चलाना, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड आपको चलाना चाहिए और इंटरनेट एक्सप्लोर, साथ में टाइपिंग स्किल्स आपकी यहाँ पर होनी चाहिए। Demonstrate understanding of the internet Amazon website, तो यहाँ पर आपको अलग अलग तरीके से जो है इंटरनेट को समझना आना चाहिए, ठीक है। साइट कैसे ओपन होती है, क्या होता है साइट के बारे में, Amazon के बारे में आपको पता होना चाहिए, जितनी भी कॉम्पिटिटर वेबसाइट्स हैं आपके आसपास उसके बारे में आपको जो है सारी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए यहाँ पर, ठीक है। Demonstrate an ability to successfully navigate website, आपको नेविगेट करना चाहिए, आना चाहिए सारी वेबसाइट को सक्सेसफुली। साथ में यहाँ पर आपको प्रोफिशिएंट नॉलेज होनी चाहिए ईमेल एप्लीकेशन को, यानी कि ईमेल वगैरह आपको कैसे सेंड करना होता है, रिसीव करना होता है, कैसे चेक करना होता है, वो सब चीज़ आपको यहाँ पर आनी चाहिए, ठीक है। वेरियस मीडिया लर्न एबिलिटी आपके अंदर यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। साथ में अडेप्ट आपको करना चाहिए अलग-अलग इन्वायरमेंट के हिसाब से, जो भी आपका वर्क होगा उसको कैसे मतलब आप अडेप्ट कर सकते हैं, वो सब आपके अंदर जो है टैलेंट आपके अंदर ये होना चाहिए, वो एबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए। तो वो सब चीज़ इन्होंने यहाँ पर बताई हुई है। बाकी सारी चीज़ें आप यहाँ पर जो है पॉइंट टू पॉइंट दिए हुए हैं बहुत ही ईजी वे में, वो सब आप पढ़ लेना। बाकी मैं यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट बता देता हूँ। तो जो भी टेन प्लस टू हैं या फिर एनी ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएशन जिसने की हुई है, वो यहाँ पर जो है अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो twelfth any graduate post graduate यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर जो है Amazon को जो नहीं जानता है, तो मुझे नहीं लगता शायद कोई जानता नहीं है Amazon कंपनी के बारे में, तो वो इसको पढ़ सकता है कि Amazon कितनी बड़ी ये मल्टीनेशनल कंपनी है। तो उसके बारे में यहाँ पर पूरा का पूरा इन्होंने डिटेल में बताया हुआ है, तो इसको आप पढ़ सकते हैं। बाकी अभी मैं आपको बताता हूँ इसके अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो सिंपली हम क्या करेंगे, अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद जो है आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है I am not a robot और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सिंपल सा आपको जो है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ये लॉग हो चुका है, ठीक है। तो आपकी ये जो जॉब है लॉग दिख रही है यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम इसका फॉर्म अप्लाई करेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट लीगल नेम यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। तो उसके बाद जिसका लास्ट नेम है वो लास्ट नेम, जिसका नहीं है वो डॉट लगा देना है। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको ईमेल आईडी लिख देनी है, मोबाइल नंबर, साथ में डेट ऑफ बर्थ, अपना जेंडर यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ पर जो है आपको नो या फिर I choose not to specify पे क्लिक कर देना है। देन उसके बाद जो है how did you hear about this job, कहाँ से आपने इस जॉब के बारे में सुना, तो सोशल मीडिया आप कर सकते हैं। सोशल मीडिया कौन से प्लेटफॉर्म पे, तो अदर यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। What is your native language, तो यहाँ पर आपकी नेटिव लैंग्वेज जो भी है उसके बारे में लिख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे इंग्लिश ही मैंडेटरी है, तो यहाँ पर इन्होंने कोई भी ऐसी चीज़ नहीं बोला है कि हाँ भाई आपको इंग्लिश ही आनी चाहिए। तो जिस भी जगह आप रहते हैं, जो भी आपकी नेटिव लैंग्वेज है, बस आपको वो फ्लुएंटली आनी चाहिए और कस्टमर से कैसे आपको बातचीत करनी है वो आपको यहाँ पर आनी चाहिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको इंग्लिश ही आनी यहाँ पर ज़रूरी है, ठीक है। तो जो भी है आपको लिखनी और बोलनी आनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं हिंदी कर देता हूँ क्योंकि ज़्यादातर यहाँ पे हिंदी या फिर अपनी अलग अलग लैंग्वेज में जो भी बोलते हैं वो कर सकते हैं, ठीक है।
तो उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं डिसेबिलिटी की। तो नो, हम I don't have a disability यहाँ पर क्लिक करके आपको एक्सपीरियंस डिटेल पे क्लिक करना है। तो जो भी फ्रेशर हैं फ्रेशर पे करना है, जो एक्सपीरियंस है एक्सपीरियंस पे करना है, तो दोनों के लिए जॉब अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ पर मैं फ्रेशर कर देता हूँ फॉर एग्जाम्पल। तो यहाँ पर अब बात करते हैं, are you willing to work a non technical customer service role that require you to shift rotational shift, तो यहाँ पर आपको येस कर देना है। उसके बाद यहाँ पर please confirm that you are currently residing in the location mention respect job description. तो यहाँ पर जो है आपको कंफर्म करना है जो भी मतलब जॉब डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिखा है, तो आपको सिंपली यहाँ पर येस कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। तो यहाँ पर आपको पासपोर्ट साइज़ की एक फ़ोटो अपलोड करनी है जो आपकी दो मंथ के अंदर ही होनी चाहिए। साथ में यहाँ पर तीन एम बी की वो फ़ोटो यहाँ पर होनी चाहिए। तीन एम बी की होगी या उससे कम की होगी तो यहाँ पर वो शो कर जाएगी। तीन एम बी से ऊपर होगी तो एरर आ जाएगा यहाँ पर, यानी कि फ़ोटो अपलोड नहीं हुई है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, तीन तीन एम बी से नीचे की होनी चाहिए, ओके। तो अब बात करते हैं कंसेंट की। तो यहाँ पर आपको मेल पे इस पर बॉक्स पे चेक कर देना है इस तरीके से, ठीक है। तीनों पर चेक करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। जब आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे तो आपको जो है अगला जो है टेस्ट के लिए बोला जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पर जो आपका टेस्ट होगा उसके लिए आपको बहत्तर घंटे दिए जाएंगे, ठीक है। तो उसके हिसाब से जो है आप आपको दो दिन दिए जाएंगे मैक्सिमम, तो उसके अंदर ही अंदर आपको उस टेस्ट की तैयारी कर लेना है। सिंपल से टेस्ट होगा, ठीक है। उस टेस्ट को देने के बाद अगर आप इसमें क्वालिफाई कर जाते हैं तो विद इन आपको जो है ऑफर लेटर आ जाएगा Amazon कंपनी की तरफ से और आप इसमें जो है घर बैठ के काम कर पाएंगे। तो किस तरीके से आपको यहाँ पर वर्क करना है सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। बाकी आप जैसे जैसे फॉर्म को आगे बढ़ते जाएंगे आपको जो है रिज्यूमे वगैरह अपलोड करना होगा, सिंपल सा फॉर्म होगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी मत घबराना इस चीज़ में, और कोई भी परेशानी आती है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी गाइज अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो जरूर से एक लाइक कर देना, और जो भी चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी न्यू लेटेस्ट वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जेन्युइन। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में। सो अभी के लिए बाय गाइज, टेक केयर।